हाई फ्रैंड्स कैसे हैं आप सब जैसे कि आप देख सकते हैं अभी मेरे हाथ में है पतंजली आमला कैंडी जो कि आप नाम से ही पता लगा सकते हैं कि यह आमला कैंडी आवला से त्यार की गई है और यह पतंजली आयोवेदा का उतपाद है और जो कि भारत में ही बनाया गया यह देख सकते हैं पतंजली वालो की स्टैंप और यह प्रापतिक रूप से त्यार किया गया है तो इसमें किसी परकार की कोई भी साइट प्रोब्लम नहीं है आप यह देख सकते हैं इसको वेजिटेरियन लोग भी वेजिचको के सेवन कर सकते हैं और मैं आपको बता दूँ इस समय जो मेरे हाथ में यह प्रोडक्ट यह 500 ग्राम का है जैसे कि आप देख सकते हैं और मैं आपको बता दूँ दोस्तों यह मटके की अकार की पैकिंग है और यह कैंडी है जो आप खाने में बड़ी टेस्टी लगने वाली है जैसे कि इसकी पैक और जो आप इसका यूज है वो आप इसका यूज जो है एक साल तक कर सकते हैं और इसको सभी लोग खा सकते हैं लड़का लड़की बच्चे भूडे इसके किसी परकार की कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है क्योंकि इसके अंदर जड़ी पूटिया डाली गई है अब मैं जो आपको इस प्रोड़क के बारे में कुछ बाते बताऊंगी सरसे पहले दोस्तों पतंजली आवला केंडी में जो है विटामिन C का एक प्राकर्तिक पूरक है इसके अंदर जो है विटामिन C जो है भड़पूर मात्रा में पाया जाता है यह बहुती लाब दायक है और ज इसके परियोग करने पर मुह से बुद्बू आनी वाली समस्या भी खतम हो जाता है अगर इस चैंडी को खाएंगे तो आपके अगर मुह से बहुत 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 बद्बू आती है तो वह बल्कुल बंद हो जाएगी यह हमारे पाचन तंतर में भी सुदार लाती है अगर करेंगे तो आपकी पाचन तंतर भी बिल्कुल तेज होगी यह जो कैंडी है यह बहुत स्वादिस्ट है और इसको नीमित रूप से खाने से कहीते है कि हमारे स्वस्ते को लाब होते हैं अगर हमारे शरीर में जाहरीले पदार्त है तो उनको भी खतम करने का जो है यह काम कर होते हैं और उर्जा को शिकाओं की रक्षा करने में यह जो पदार्त है यह जो कैंडिया है मारी मदद करेंगी अब विटामिन सी मुक्त कन के हनिकारक परभावस से शरीर की रक्षा करने और उमर बढ़ने की संकेत को रोकने में में यह जो है बहुताद उप्योगिया कई बच्चे की उमर इतनी नही हुई होते हैं लेकिन वह बढ़ा बड़ा नजर आता है तो यह उसके लिए भी बहुत अच्छा है उसको रोकने का काम करेगी और आपला जय वह नेत्र में सुधान के लिए अच्छी जड़ी बूटी है तो अगर आप इसको खाएंगे तो आप प्रोब्लम है या उनके मसुड़े सूसते हैं तो उनके लिए भी बहुत अच्छा है चोकलेट से अच्छा आप बच्चों को यह खिलाएं यह जो कैंडी है यह कई परकाट से उनके स्वास्ते के लिए बहुत जादा रही है और मैं आपको बता दू के जो इसके अंदर विट पूर्ती अवशक पोशक तत्वों में से एक है इससे शरीर की कोशिकाओं की शक्ति वे उर्जा बढ़ जाती है और शरीर के अंगों को बहतर कारे करने में भी मदद मिलती है तो यह जो कैंडी है यह बहुत अच्छा अच्छा अपदार था आपके बच्चों के लिए एक पांच या दस ग्राम दिन में दो बार ले बस इससे जादा इसका प्रियोग ना करें और सामानने अदुरवलता यह आपको पच्छ के लिए भी मतलब अगर आपको आपको पच्छने की नई प्रोब्लम है तो खाने के बाद आप यह कैंडी खाए पांच से दस ग्राम जैस तो यह आप देख सकते हैं पैकिंग के लिए यह बहुत अच्छ तरीके से यह त्यार किया गया है ताकि आपकी जो इससे ही इसले पैक किया गया है ताकि जो कैंडी की गुनवता खतम ना हो जाए और देख सकते हैं आप यह बहुत अच्छा प्रोड़क्ट है मेरे को लग सॉफ्टी हैं ड्याविटी का रहा है कि कलर बिल्कुल सौ guidelines है तो अपर शुम्राइब वहाओ थो खीलाइब बच्छों सब्सक्यासिया उन्हें इसका करा ख्टेर कांद ऐसा like it जरूर कीजिएगा और मेरी वीडियो पर लाइक कमेंट जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा बेल आइकन पर क्लिक कीजिए धन्यवाद